Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है दो बट्टे तीन का, पांच बट्टे चार का, छह बट्टे सात का इक्कीस सौ सत्तर है। देखिए जो नए बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर उनको ये नहीं पता कि इस का का मतलब क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं, इस का का मतलब होता है गुना का साइन, ठीक है, गुना। जैसे कि दो बट्टे तीन लिखा हुआ, उसके बाद में का है, तो का का मतलब होता है क्या, गुना, ठीक है। अब लिखा हुआ है पांच बट्टे चार, फिर दे रखा है का। देखिए का दिया जाए की या के, उसका मतलब गुना होता है। फिर दिया गया छह बट्टे सात का, का का मतलब गुना कितना, इक्कीस सौ सत्तर। अब बस इसको स्क्रॉल करना है, आपको आसानी से आ जाएगा। जैसे मैं दो से चार कटा दूं दो बार में, और तीन से छह कटा दूंगा ये भी दो बार में, दो से दो कट जाएगा, सात से कटाऊंगा सात त्रिक का इक्कीस और सात एक कम सात, एक ही जीरो, तीन सौ दस बार में ये कट जाएगा। अब बचा क्या आपके पास, पांच गुने तीन सौ दस, पांच गुने तीन सौ दस बचा है। बस इसी को सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ गया। पांच का गुना जीरो में करेंगे जीरो, पांच एक कम पांच, पांच त्रिक का पंद्रह, पंद्रह सौ पचास। ये क्या आ गया आपके प्रश्न का सही जवाब, पंद्रह सौ पचास, यानी कि पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। तो जो बच्चे इस प्रश्न को करना नहीं जानते थे, आज के बाद आप बहुत जल्दी बना पाएंगे। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दो पूर्णांक एक बट्टे सात प्लस तीन पूर्णांक छह बट्टे सात प्लस पांच पूर्णांक एक बट्टे छह है, इसको सॉल्व करना है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले अगर आपको इस तरीके का प्रश्न दिया जाए तो आपको क्या करना होता है, ये जो बाहर वाली संख्या है ये सबसे पहले आप इन्हें जोड़ लीजिए, क्योंकि सभी संख्याएं प्लस में है तो इनको अलग कर लो पहले। तो दो और तीन पांच, पांच और पांच कितना हो गया दस, इसको हमने अलग कर लिया। अब बचा कितना हमारे पास, ये एक बट्टे सात प्लस छह बट्टे सात प्लस एक के बट्टे में छह, यही तो बचा। अब देखिए दस ये रहा प्लस ये सात सात छह का एलसीएम में लूंगा तो कितना आ जाएगा भाई, बयालीस आ जाएगा। अब सात से बयालीस को काटेंगे छह बार में कटेगा, छह का गुना एक से करेंगे तो छह, सात से बयालीस को काटेंगे छह बार में कटेगा, छह का गुना छह से करेंगे तो छत्तीस, ये प्लस का साइन है ना, ये भी प्लस का है। छह से कटा दो बयालीस को सात बार में कटेगा, सात का गुना एक से करेंगे तो सात, ठीक है। अब देखिए दस प्लस छह और छत्तीस बयालीस, बयालीस में सात जोड़ेंगे उनचास, बटे में क्या रहेगा बयालीस, ठीक है। अब सॉल्व करेंगे, ये आपका दस रहेगा प्लस ये उनचास है, उनचास का स्क्वायर रूट आप करेंगे तो क्या होता है सात। भाई उनचास का आपने स्क्वायर रूट कर लिया, कितना हो गया सात, बटे में कितना है आपका, बटे में है बयालीस। तो आप इसको लिख सकते हैं दस पूर्णांक सात बट्टे बयालीस। किस ऑप्शन में है भाई, दस पूर्णांक सात बट्टे बयालीस किस ऑप्शन में? किसी भी ऑप्शन में नहीं है। क्या किसी ऑप्शन में है? किसी भी ऑप्शन में नहीं है ये तो। अब क्या किया जाए, अब हमारे प्रश्न का आंसर कैसे आएगा, मैं आपको बताता हूं प्रश्न का आंसर कैसे आएगा। ठीक है, मैं आपको बताता हूं। आपने इस तरीके से प्रश्न को सॉल्व किया, आपका आंसर नहीं आया, आप चक्कर में पड़ गए भाई क्या होने वाला। अगर मैं इस कंडीशन को नहीं सॉल्व करूं आज तो आप अटके रह जाएंगे, या फिर मैं यहीं पर आंसर बता दूं तो भी आप अटके रह जाएंगे, पूरी जानकारी आपको नहीं मिलेगी। क्या मिल जाएगी पूरी जानकारी? आपको पूरी जानकारी नहीं मिल सकती। आपको करना क्या होता है, जब इस तरीके की कंडीशन आ जाए, मेरे पास ये दस है, दस ले लिया, मेरे पास क्या है उनचास है, सबका जोड़ उनचास है, मैं उनचास ले लूंगा। बटे में कितना है मेरे पास बयालीस है, मैं क्या करूंगा बयालीस को ले लूंगा। ठीक है, अब देखिए मैंने यहां पर क्या किया था, उनचास का डायरेक्ट स्क्वायर रूट कर दिया सात। भाई मैंने डायरेक्ट स्क्वायर रूट क्यों कर दिया, मैंने डायरेक्ट स्क्वायर रूट क्यों कर दिया, जबकि स्क्वायर रूट का तो साइन ही नहीं दे रखा है। दे रखा है क्या? नहीं दे रखा है स्क्वायर रूट का साइन। क्लियर है? जब नहीं दे रखा तो मैं कैसे कर सकता हूं, मैं क्या करूंगा बयालीस से इसको डिवाइड करूंगा ना, करूंगा कि नहीं, तो ये कटेगा बयालीस एकम बयालीस, तो दस ये रहा प्लस एक बार में ये कटेगा। ठीक है, अब बयालीस कटा तो बचेगा कितना, सात बटे में बयालीस। अब बयालीस का गुना एक में करो, बयालीस एकम बयालीस, बयालीस में जोड़ो सात, उनचास आ जाएगा, वही वाला आ जाएगा कि नहीं। तो बयालीस एकम बयालीस, बयालीस में सात जोड़ेंगे उनचास बट्टे बयालीस, वही हो जाएगा। तो इसमें से क्या आ गया, काट गया एक बार, तो दस और एक ये ग्यारह, ग्यारह पूर्णांक सात बट्टे बयालीस, इधर लिख देते हैं ग्यारह सात बट्टे बयालीस। अब ये आपका सही जवाब है, बी ऑप्शन। अगर मैं इस सिचुएशन को आज आपको नहीं बताऊंगा तो आप अटके रह जाएंगे, इसलिए बताना जरूरी है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पांच हजार पांच डिवाइडेड बाई पैंतीस डिवाइडेड बाई पांच। भाई डिवाइड डिवाइड में संख्या चल रही है, कोई बात नहीं। संख्या हमारे पास पांच हजार पांच डिवाइडेड बाई पैंतीस। अब ये डिवाइड वाली संख्या को अगर मैं गुना में बदलूं तो ये संख्या कहां जाएगी, पलट जाएगी, मतलब एक के बट्टे में पैंतीस हो जाएगा, ये पलट जाती है। डिवाइड वाली संख्या को गुना में बदलेंगे तो ये पलट जाती है। अब ये भी डिवाइड है, इसको भी मैं गुना में बदलूंगा तो ये भी पलट जाएगी, एक बट्टे पांच हो जाएगी ये भी। क्लियर है? अब इसको सॉल्व कर लो, पांच से कटाऊंगा मैं इसको, पांच एकम पांच, दो जीरो है, पांच एकम पांच कट गया, ठीक है। अब एक हजार एक का गुना इसमें रहेगा, इसमें रहेगा, तब भी वही संख्या रहेगी आपकी एक हजार एक। अब डिवाइडेड बाई कितना बचा है, पैंतीस बचा है, ठीक है, डिवाइडेड बाई पैंतीस कटा लो, सात पंजे पैंतीस कटेगा, सात से भी मैं इसको कटाऊंगा, सात से कटाऊंगा, सात एक कम सात, तीन बचेगा इकतीस, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस तक कट गया, ठीक है। अट्ठाईस तक कटने के बाद यहां पर कितना बचा, मैंने सात से कटाया ना इसको, सात एक कम सात, तीन बचेगा, तीस हो गया, सात चौके अट्ठाईस, दो बचेगा, इक्कीस हो गया, सात त्रिक का इक्कीस, एक सौ तैतालीस बार में ये कट गया। अब एक सौ तैतालीस डिवाइडेड बाई कितना है, पांच है, कटा दो भैया, पांच दूने का दस, पांच दूने का दस, चार बचेगा नहीं जाएगा तैतालीस, पांच अट्ठे चालीस, तीन बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव तीस हो जाएगा, और पांच छिक्के तीस, अट्ठाईस दशमलव छह ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पांच सौ पचपन दशमलव जीरो पांच प्लस पचपन दशमलव पांच जीरो प्लस पांच दशमलव पांच पांच प्लस जीरो दशमलव पांच पांच। देखिए दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ने के लिए कहा गया है, तो कैसे जोड़ेंगे? दशमलव वाली संख्या तो सबसे पहले दशमलव लगा लो और दशमलव के बाद वाली संख्याओं को बाद में लिख दो और दशमलव से पहले वाली संख्याओं को पहले लिख दो, ठीक है, इस तरीके से करिए। फिर दूसरी संख्या में जहां दशमलव है तो दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव के बाद में दो संख्याएं पांच जीरो तो मैंने लिख लिया और दशमलव से पहले दो संख्या पांच पांच तो ये भी लिख लिया। अब तीसरी संख्या में भी दशमलव से पहले दशमलव, दशमलव से पहले एक पांच लिख लिया, दशमलव के बाद पांच पांच है तो ये भी लिख लिया। फिर क्या करेंगे, दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव से पहले जीरो है लिख लिया, फिर पांच पांच है तो ये भी लिख लिया। सबको जोड़ना है, अब सबको जोड़ना है, जोड़ लो। पांच पांच दस पांच पंद्रह का पांच कैरी का वन, पांच पांच दस पांच पंद्रह कैरी का वन, सोलह का छह कैरी का वन, दशमलव के नीचे दशमलव आ गया, ठीक है। पांच पांच दस पांच पंद्रह और इधर बचा था कैरी का वन तो सोलह, फिर से कैरी का वन, पांच और पांच दस कैरी का वन ग्यारह, फिर से कैरी का वन, पांच और कैरी का वन छह। ये आ गया आपका सही जवाब। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ने के लिए कभी कहा गया तो इसी तरीके से जोड़िएगा, हमेशा सही आंसर आएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पच्चीस दशमलव छह प्रतिशत का दो सौ पचास प्लस रूट क्वेश्चन मार्क बराबर एक सौ उन्नीस है, इसको हमें सॉल्व करना है। देखिए ऐसा प्रश्न कभी भी दे दिया जाए तो पच्चीस दशमलव छह प्रतिशत का मतलब आप क्या जानते हैं, बटे में सौ होता है, इतना आपको पता है। अब मैं इस दशमलव के साइन को हटा दूंगा तो दशमलव का एक संख्या तो बटे में एक जीरो आ जाएगा, ठीक है। का का मतलब मैंने आपको बताया गुना, दो सौ पचास प्लस का रूट क्वेश्चन मार्क की जगह मैं एक्स ले लेता हूं, एक्स का मान फाइंड करना है, बराबर 119। अब देखिए एक जीरो से ये एक जीरो कट गया, 25 से 104 बार में कट गया। अब दशमलव हट गया तो ये 256 हो गया, तो चार से कटाऊंगा 256 को तो चार छिंग चौबीस, एक बचेगा सोलह, चार चौके सोलह, तो कितना हुआ इधर चौसठ, गुने का है, गुने वाली संख्या तो सॉल्व हो गई। अब आपको ये प्लस का रूट एक्स बराबर 119 बचा है। अब देखिए रूट एक्स बराबर 119 प्लस का चौसठ बराबर इधर आके माइनस का चौसठ हो जाएगा, तो रूट एक्स बराबर 119 में से चौसठ को घटा दो भैया, 55 बचेगा। इधर हल कीजिए, हमें क्या दिया रखा है, रूट एक्स बराबर 55। हमको मान किसका निकालना है भैया, हमें मान निकालना है रूट एक्स का। रूट एक्स का मान निकल के आ गया 55। 55 क्या हो गया मेरा सही जवाब। लेकिन आगे तक इस प्रश्न को कैसे ले जाते हैं, एक्स बराबर 55, अब यहां से रूट हटेगा तो इधर जाके इसके ऊपर स्क्वायर लग जाएगा, इधर से मैंने रूट हटा दिया, इधर जाके इस संख्या के ऊपर स्क्वायर लग जाता है हमेशा। तो x बराबर 55 का स्क्वायर कितना होता है, 30 25 होता है। ये आपके प्रश्न का सही जवाब, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है, अब यहां पर मैंने ऑप्शन नहीं दिया, अगर यहां पर मान लीजिए आपके पास चार ऑप्शन होते, आपके पास मान लीजिए चार ऑप्शन होते, जिसमें क्या होता, आपका एक आंसर होता 55, ठीक है, एक होता मान लीजिए 54, और एक आपका ये जो 3025 निकल के आया है ये भी होता मान लीजिए, और कोई दूसरा आंसर होता। अब देखिए ये भी आंसर होता। अब मान लीजिए आपसे पूछा है रूट एक्स का मान बताइए, तो रूट एक्स का मान 55 आया और 55 ऑप्शन में दिया गया है, और एक्स का मान 3025 आया। कौन सा सही है, 55 सही है या 3025? 3025 सही है। क्लियर सभी को, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 1425 प्लस पिचासी साठ प्लस सोलह सौ अस्सी डिवाइडेड बाई दो सौ, क्या होगा आपके प्रश्न का सही आंसर? ये दोस्तों ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा, ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा, बिल्कुल भी कठिन नहीं है, इनको जोड़ना है और डिवाइड वाली संख्या को आप गुना में लेके सॉल्व कर लो। चाहे आपको क्या करना है, 200 से इसमें डिवाइड दे लो, पहले ऐसे कर लीजिए, कैसे भी कर लो, आंसर वही आना है। ठीक है, आप 200 से इसमें डिवाइड देके देख लें। तो ये प्रश्न होमवर्क के लिए है, आप मुझे इस प्रश्न का सही आंसर बताएंगे क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।